नमस्ते दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका हमारे YouTube channel study challenge पर। और आज की वीडियो में हम बात करेंगे सिख धर्म के बारे में। तो इससे पहले हमने धर्म दर्शन से संबंधित विषय पर जैन धर्म, बौद्ध धर्म और हिंदू धर्म से संबंधित वीडियो हमारे चैनल पर डाल रखे हैं, तो आप उन्हें भी देख लीजिए क्योंकि उनसे रिलेटेड भी एग्जाम्स में काफ़ी बार प्रश्न बनते हैं। और आज के वीडियो में हम बात करेंगे सिख धर्म के बारे में। इनके जो दस गुरु रहे हैं उनसे संबंधित एग्जाम्स में काफ़ी बार प्रश्न बन जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सिख शब्द का अर्थ होता है शिष्य। सिख धर्म हिंदू धर्म की ही एक शाखा का परिवर्तित रूप है। इसकी स्थापना गुरु नानक ने की थी और नानक की विचारधारा एकेश्वरवादी एवं निराकार ब्रह्म की उपासना से संबंधित थी। सिख धर्म की प्रमुख मान्यताओं में आते हैं कीरत करो यानी कि कर्म करो, नाम जपो यानी कि ईश्वर का सुमिरन करो और वंड छको यानी कि परोपकार में विश्वास रखा जाता है। सिख एक परमेश्वर में विश्वास रखते हैं जिसे अकाल पुरुष कहा जाता है। आत्मा की अमरता, कर्म, आवागमन आदि हिंदू धर्म से प्रभावित है। सिख अकाल पुरुष और जो इनके दस गुरु रहे हैं और गुरु ग्रंथ साहिब में असीम श्रद्धा रखते हैं। प्रत्येक सिख को पांच वस्तुएं धारण करनी पड़ती है जिन्हें पंच ककार कहा जाता है। उनमें आते हैं कड़ा, केश, कंघा, कच्छा और कृपाण। सिख धर्म अपनाने के लिए पाहुल नामक संस्कार के द्वारा खालसा पंथ में दाखिला लिया जाता है। और अब हम बात करेंगे सिख धर्म के जो दस गुरु रहे हैं उनके बारे में। तो चलिए एक एक करके जानते हैं कौन कौन से दस गुरु रहे हैं सिख धर्म के। तो बात करते हैं सिखों के पहले गुरु गुरु नानक जी की। इनका समय था चौदह सौ उनसत्तर से लेकर पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी तक। सिख धर्म के ये संस्थापक थे और सिखों के पहले गुरु थे, जैसा कि हमने पहले बताया आपको। इन्होंने लहना को अपना शिष्य बनाया। गुरु नानक का जन्म लाहौर के निकट तलवंडी में हुआ था। यह स्थान अब पाकिस्तान में है तथा ननकाना साहब नाम से विख्यात है। तेरह वर्ष की उम्र में इन्हें ज्ञान का अनुभव हुआ। उन्होंने ईश्वर की एकता का उपदेश दिया तथा घूम घूम कर उसका प्रचार किया। इनकी प्रथम यात्रा इन्होंने जालंधर दोआब में सुल्तानपुर से प्रारंभ की और गंगा नदी के मार्ग से पूर्व को होते हुए असम तत्पश्चात ढाका तक गए। और अंतिम यात्रा की बात करें तो तलवंडी से प्रारंभ होकर अरब में मक्का मदीना और बगदाद तक गए। इस यात्रा का समापन करतारपुर में हुआ, जहां उन्होंने अपने अंतिम दिन व्यतीत किए। अब बात करते हैं सिखों के दूसरे गुरु रहे गुरु अंगद के बारे में। इनका समय था पंद्रह से पंद्रह ईस्वी तक। इनके बारे में दो बातें आपको ध्यान रखनी है। एक तो इन्होंने लंगर व्यवस्था को नियमित किया था और गुरुमुखी लिपि का विकास किया था। ये दो प्रश्न इनसे बनते हैं, तो आप जरूर ध्यान रखिए गुरु अंगद के बारे में। ये सिखों के दूसरे गुरु थे। अब बात करते हैं सिखों के तीसरे गुरु रहे अमर गुरु अमरदास के बारे में। इनका समय था पंद्रह से लेकर पंद्रह ईस्वी तक।
ये अकबर के समकालीन थे और अकबर इनसे मिलने गोइंदवाल आया था। इन्होंने उपदेशों के प्रचार एवं प्रसार हेतु 22 गद्दियों की स्थापना की। तो ये आप अवश्य ध्यान रखिए कि 22 गद्दियों की स्थापना गुरु अमरदास के द्वारा की गई थी और ये सिखों के तीसरे गुरु थे। अब बात करते हैं सिखों के चौथे गुरु गुरु रामदास के बारे में। इनका समय था पंद्रह से लेकर पंद्रह ईस्वी तक। इनके बारे में आपको ध्यान रखना है कि अकबर ने इन्हें 500 बीघा का ज़मीन दी थी, जिस पर इन्होंने रामदासपुर नामक नगर बसाया था, जो बाद में अमृतसर कहलाया। तो जो आज का पंजाब में जो अमृतसर है, वही उसी का नाम पहले रामदासपुर हुआ करता था, जो इन्होंने बसाया था सिखों के चौथे गुरु रामदास ने। अब बात करते हैं सिखों के पाँचवें गुरु अर्जुन देव के बारे में। इनका समय था पंद्रह से लेकर 1606 ईस्वी तक। ये गुरु रामदास के पुत्र थे। इनके समय से गुरु का पद पैतृक हो गया था। इन्होंने रामदासपुर, यानी कि अमृतसर में अमृतसर और संतोषसर नामक तालाब बनवाए तथा अमृतसर तालाब के मध्य पंद्रह ईस्वी में हरिमन, हरिमंदिर साहब का निर्माण करवाया। इसकी नींव कादरी संत मियाँ मीर ने रखी थी। इन्होंने आदि ग्रंथ का संकलन किया। इस पवित्र ग्रंथ को 1604 ईस्वी में औपचारिक तौर पर अमृतसर मंदिर में अधिष्ठापित किया गया था। इन्होंने सिख धर्म की शिक्षाओं का सार सुखमनी साहिब तैयार किया। खुसरो को समर्थन देने के आरोप में 1606 ईस्वी में जहांगीर ने इन्हें मृत्युदंड दे दिया। तो ये बात आपको अवश्य ध्यान रखनी है, क्योंकि यही प्रश्न में पूछी जाती है काफ़ी बार एग्जाम्स में कि जहांगीर ने किन्हें मृत्युदंड दिया था। तो उसका आंसर होगा सिखों के पाँचवें गुरु अर्जुन देव। तो ये आप खास ध्यान रखिए इनके बारे में। फिर हम बात करेंगे सिखों के छठे गुरु रहे गुरु गो हरगोविंद के बारे में। इनका समय था 1606 से 1645 ईस्वी। ये अर्जुन देव जी के इकलौते पुत्र थे। हरगोविंद जी ने सिखों के लिए सैन्य शिक्षा प्रारंभ कर उन्हें लड़ाकू जाति में परिवर्तित किया एवं अपने शिष्यों को मांसाहार की अनुमति दी। इन्होंने अमृतसर की किलेबंदी करवाकर वहाँ अकाल तख्त की स्थापना की तथा कश्मीर में कीरतपुर नामक नगर बसाया। अब हम बात करेंगे सिखों के सातवें गुरु रहे गुरु हर राय के बारे में, जिनका समय था 1645 से 1661 ईस्वी तक। सामूगढ़ युद्ध के बाद दारा शिकोह इनसे मिला, जिससे औरंगज़ेब नाराज़ हो गया तथा इनको अपने पुत्र राम राय को उसके दरबार में भेजना पड़ा। फिर हम बात करते हैं, इनसे संबंधित केवल इतनी ही बात आपको याद रखनी है। और फिर हम बात करते हैं सिखों के आठवें गुरु रहे गुरु हरकिशन के बारे में। इनका समय था 1661 से सोलह ईस्वी तक।
ये गुरु हरराय के छोटे पुत्र थे। रामराय से नाराज़ होने के कारण गुरु हरराय ने इनको उत्तराधिकारी बनाया था। अब हम बात करेंगे सिखों के नौवें गुरु रहे गुरु तेग बहादुर के बारे में। इनका समय था सोलह से लेकर सोलह ईस्वी तक। तेग बहादुर जी ने अमृतसर की जगह माखोवाल में गद्दी स्थापित की। इनके इस्लाम कबूल न करने के कारण औरंगज़ेब ने इन्हें यातनाएँ देकर इनकी हत्या करवा दी। तो ये आपको इनके बारे में ध्यान रखना है कि औरंगज़ेब ने किसकी हत्या करवाई थी? तो सिखों के नौवे गुरु तेग बहादुर की हत्या औरंगज़ेब के द्वारा करवा दी गई थी। नानक देव के बाद तेग बहादुर ही एकमात्र ऐसे गुरु थे जिन्होंने पंजाब तथा अन्य दूरवर्ती इलाकों का व्यापक भ्रमण किया था। अब हम बात करेंगे सिखों के अंतिम और दसवें गुरु रहे गुरु गोविंद सिंह के बारे में। इनका समय था 1675 से लेकर 1708 ईस्वी तक। ये सिखों के दसवें और अंतिम गुरु थे। इन्होंने आनंदपुर नगर में अपनी गद्दी स्थापित की। इनका निरंतर मुगलों से विवाद रहा। इन्होंने सोलह ईस्वी में खालसा पंथ की स्थापना केशगढ़ में की थी तथा अपने अनुयायियों से पंच ककार धारण करने को कहा। इन्होंने दशम ग्रंथ का संकलन किया। सिखों को सैन्य शक्ति बना दिया। मुगलों के साथ हुए युद्धों में इनके चारों पुत्र शहीद हो गए। आनंदपुर आक्रमण के दौरान इन्होंने शांति वार्ता हेतु औरंगज़ेब को एक पत्र फारसी भाषा में लिखा, जिसे जफरनामा कहा जाता है। तो ये बात आप अवश्य ध्यान रखें, जफरनामा किसे कहा जाएगा? तो औरंगज़ेब को जो इन्होंने फारसी भाषा में पत्र लिखा था शांति वार्ता के लिए, उसे ही जफर जफरनामा कहा जाता है। 1708 में नांदेड़, महाराष्ट्र में दो पठानों ने इनकी हत्या कर दी थी। तो ये हमने बात की सिख धर्म के दस गुरु के बारे में और सिख धर्म के बारे में हमने प्रमुख प्रमुख बातें जान ली और इनसे रिलेटेड एग्जाम्स में काफ़ी बार प्रश्न बनते हैं तो आप इस वीडियो को अच्छे से देख लीजिए। इसी तरह की जानकारी और स्टडी से रिलेटेड वीडियोस के लिए हमारे चैनल study challenge को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियोस पसंद आते तो लाइक कीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।